बॉलिवुड सूपर स्टार आमिर खान पिछले 30 सालों से लगातार फिल्में करते आ रहे हैं हाला कि पिछले कुछ सालों से उनकी फिल्में बॉक्स ओफिस पर कुछ कमाल कर पाने में सफल नहीं हुई लाल सिंग चडड़ा के फ्लॉप हो जाने के बाद उन्होंने तो अक्टिंग से ब्रेक लेने की भी बात की थी लेकिन अब जो बात सामने आई है वो बेहत चोकाने वाली है हाले में खबर आई थी कि आमिर कान दूम सीरीज को आगे बढ़ाना चाहते हैं और दूम चार के लिए वो आदित्य चोपड़ा से भी मिलने गए थी बता दे दूम 3 में आमिर दमदार अक्शन करते नजर आई थी और वो चाहते थे कि दूम 4 में भी अक्शन करें लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो उन्हें एक जबरदस जटका लगा है कहा जा रहा है कि आदित्य ने आमिर के साथ दूम 4 में काम करने से इनकार कर दिया है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आदित्य दूम 4 में नए दौर की सुपरस्टार्स को लाना शाते हैं आदिती चाहते है कि उनके इस फिल्म में रनवीर कपूर या रनवीर सिंग काम करे अब लगातार फ्लॉप फिल्म में और फिर हाथ से दूम फोर का निकला आमिर खान के लिए तो एक बड़ा जटका है अब देखना ये होगा कि आमिर अब किस तरह की आक्शन में नज़र आएंगे